स्वागत है आपका इस प्लेलिस्क में हम चैप्टर नंबर वन के एक्स्ट्रा कोश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं NCRT कोश्चंस के लिए अलग प्लेलिस्क है activities की explanation और sample papers के लिए भी अलग प्लेलिस्क है तो पिछली वीगियो में हमने जहां तक डिस्कस कर लिया था अब उसके आगे continue करते हैं नेक्स्ट कोश्चंस पर आते हैं ये वाला कोश्चंस भी NCRT एक्जाम्पलर प्रॉब्लम है water as ice has cooling effect जो water है ना जब वो ice की form के अंदर होता है तब तो उसका cooling effect होता है ice अगर हमारी बॉगे के साथ कच होगी तो उसकी वज़े से हमें ठंडा फिल होता है whereas water as steam may cause severe burns लेकिन वही पानी वही water जब steam की form के अंदर होता है तब वो बहुत ज़ादा dangerous होता है वो हमारी skin को burn कर सकता है explain these observations हमने इन दोनों observations को explain करना है कि है तो watery जब water ice की form के अंदर है तब तो उसका cooling effect है लेकिन वही water जब scheme की form के अंदर है तब उसका burning effect है वो हमारे skin के उपर severe burns produce कर सकता है तो ऐसा क्यूं होता है इस बात को हमने detail में discuss करना है जब water ice की form के अंदर होता है तब water के particles के पास काफी कम heat energy होती है जब water ice की form के अंदर होता है तब water के particles के पास बहुत ज़्यादा कम heat energy होती है तब भी जब वो हमारी body के साथ contact में आती है तो हमारी body में से heat energy absorb कर लेते है क्योंकि हमारी body में से heat energy निकल जाती है इस वज़े से हमें cooling effect आता है लेकिन वही water जब scheme की form के अंदर होता है तब water के particles के पास बहुत ज़्यादा heat energy होती है जब water scheme की form के अंदर होता है तब water के particles के पास बहुत ज़्यादा heat energy होती है और ये वाले particles तब अगर हमारी बॉगे के साथ contact में आएंगे तो हमारे बॉगे को काफी ज़्यादा heat energy प्रोवाइड कर देंगे जिसकी वज़े से हमें burning sensation होता है देखो ice को अगर आपने scheme में convert करना है तो आप कैसे करोगे ice को आपने scheme में convert करना है ice को आप heat करना start करोगे तो पहले ice water में convert होगी water को और ज़्यादा heat करेंगे तो फिर वो scheme में convert होजेगा तो ice से scheme में जाने के लिए हमें लगातार काफी देड़ तक heat करना पड़ेगा मतलब particles को बहुत ज़्यादा heat energy सप्लाई करने पड़ेगी scheme के particles के पास heat energy बहुत ज़्यादा होती है इस वज़े से scheme अगर हमारी बौगे के साथ contact में आएगी तो हमारी बौगे को बहुत ज़्यादा heat energy प्रोवाइट कर देगी और उतनी heat energy की वज़े से हमारे skin के उपर burns produce हो सकते हैं तो ये reason है इसका answer के अंदर आप ऐसे लिखोगे when water is present in the form of ice its particles have very low energy जो water है ना जब वो ice की form के अंदर है उस समय water के जो particles होती है उनके पास बहुत ज़्यादा कम energy होती है बहुत low energy होती है when they come in contact with the body they absorb heat energy from the body and produce a cooling effect जब वो किसी भी बौगे के साथ contact के अंदर आते हैं तो वो हमारी बौगे में से heat energy को absorb कर लेते हैं उनके पास energy बहुत कम होती है ना water particles जब ice की form के अंदर होती है तब उनके पास energy बहुत कम होती है तब अगर वो हमारी बौगे के साथ contact में आएंगे तो वो हमारी body में से काफी ज़्यादा heat energy को absorb कर लेंगे और अगर हमारी body में से heat energy absorb कर ली जाएगी तो उसकी वज़े से हमें cooling effect आता है हमारी body में से अगर heat energy निकलेगी तो हमारी body का temperature reduce होगा जिसकी वज़े से cooling effect आता है Second part में scheme वाले part को आप ऐसे explain करोगे When water is present in the form of scheme its particles have very high energy जब water scheme की form के अंदर present होता है उस समय जो water के particles हैं उनके पास energy बहुत ही ज़ादा होती है क्योंकि scheme में convert करने के लिए हमें water को लगातार heat करना पड़ेगा काफी लंबे काइम तक के लिए तो water को जब अब बहुत ज़ादा heat energy supply कर दोगे तब जाके वो scheme में convert होता है तो scheme के particles के पास बहुत ज़ादा heat energy है When scheme particles come in contact with a body they transfer large amount of heat energy to the body which may cause severe burns अब ये तो में clear होगे न कि जो scheme के particles हैं उनके पास बहुत ज़ादा heat energy है तो ये वाले scheme के particles जब भी किसी बॉगे के साथ contact के अंदर आते हैं तो ये काफी ज़ादा heat energy large amount of heat energy transfer कर देते हैं जिसकी वज़े से हमारी skin के अंदर severe burns produce हो सकते हैं जो scheme है न वो बहुत ज़ादा dangerous होती है क्योंकि जो scheme होती है scheme हमारी skin को उपर से भी और अंदर से भी दोनों तरफ से burn कर सकती होती है इसलिए scheme बहुत ज़ादा dangerous होती है scheme के particles के पास heat energy बहुत ज़ादा है जैसी ये particles किसी भी बॉगे के साथ contact में आएंगे तो ये large amount of heat energy उसे transfer कर देंगे जिसकी वज़े से skin के अंदर burns produce हो सकते हैं next question पे आते है Alka was making tea in a cackle जो Alka है न वो इस तरह की किसी cackle के अंदर अराम से चाय बना रही है suddenly she felt intense heat from the puff of steam gushing out of the spout of the cackle एकदम से क्या हुआ इस cackle में से काफी सारी scheme बहार आई और उस scheme की वज़े से Alka को काफी ज़़ा intense heat feel हुई क्योंकि जो scheme होती है वो बहुत ज़़ादा गरम होती है तो जैसी यह जो scheme के particles है उन्होंने Alka को touch किया Alka के हाथ पे या जहाँ पर भी scheme लगी तो उसे बहुत ज़़ादा intense heat feel हुई उसे बहुत ज़़ादा गरमी feel हुई अब Alka यह सोचने लगी कि यहाँ से जो scheme निकली है उस scheme का temperature ज़ादा है यह इस कैकल के अंदर जो water boil हो रहा है उसका temperature ज़ादा है Alka को यह वली scheme का चुई जिसकी वज़े से उसे बहुत ज़़ादा heat feel हुई तो अब Alka यह सोच रही है कि यह वली जो scheme है क्या इसका temperature कैकल के अंदर जो water boil हो रहा है उससे भी ज़ादा है और कोशन में हमें इसका answer देने के लिए मतलब reason देने के लिए comment करने के लिए यह जो भी हमारा observation या point of view है उसे justify करने के लिए बोला गया है कोशन क्लिर होगे आपको कैकल में से scheme बहार आई है अब Alka यह सोच रही है कि यह जो scheme है न scheme का temperature कैकल के अंदर जो boiling water है क्या उसके temperature से ज़ादा है हमने यह बताना है कि scheme का temperature ज़ादा है देखो कैकल के अंदर है boiling water और यहां से बहार आ रही है scheme boiling water का temperature भी 100 degree Celsius होता है और scheme का temperature भी 100 degree Celsius ही होता है दोनों का temperature न बराबर है scheme का temperature 100 degree Celsius है और इस कैकल के अंदर जो boiling water है उसका temperature भी exactly 100 degree Celsius है लेकिन इन दोनों में से heat energy बराबर नहीं होती है temperature बराबर होता है लेकिन heat energy scheme के particles के पास ज़ादा होती है अंदर इसके boiling water है ना boiling water के particles के पास जितनी heat energy होती है scheme के particles के पास वो सारी heat energy तो होती ही है साथ में additional leaking heat को vaporization भी होती है water को scheme में convert करने के लिए जो हमें additional heat supply करने पड़ती है न, उसे बोलती है लेकेंग heat of vaporization, तो scheme के particles के पास उतनी energy तो होती ही है, जितनी boiling water के particles के पास होती है, साथ में additional, लेकेंग heat of vaporization भी होती है, जिसकी वज़ह से अगर overall देखा जाए, तो scheme के particles के पास जादा heat energy होती है, इसलिए वो और जादा dangerous burns produce कर सकते हैं, temperature दोनों का बराबर होता है, balling water का भी temperature 100 degree Celsius है, scheme का temperature भी 100 degree Celsius है, लेकिन balling water के particles के पास और scheme के particles के पास energy सेम नहीं होती, scheme के particles के पास जादा energy होती है, इसलिए इसकी वज़ह से जादा dangerous burns produce हो सकते हैं, तो answer में आप ऐसे लिखोगे, इसलिए scheme काफी जादा burn produce कर सकते हैं, क्योंकि scheme के पास heat energy जादा होती है, ये first figure के अंदर हमारे बास बॉलिंग water है, और इसका temperature 100 degree Celsius है, अब ये वाला जो water है, वो अपने आप थोड़ी scheme में convert हो जाएगा, अगर आपने इस water को scheme में convert करना है, तो आपको heat energy supply करने पड़ेगी, और water को scheme में convert करने के लिए, जो heat energy सप्लाई करने पड़ती है, उसका पूरा नाम है leken heat of vaporization, तो इस जो scheme के particles है ना, scheme के particles के पास वो सारी energy तो है ही, जो कि water के particles के पास थी, साथ में additional leken heat को vaporization भी है, इस वज़े से scheme के पास जाद energy होती है, temperature दोनों का ही same है, scheme का temperature भी hungry है, boiling water का temperature भी hungry है, लेकिन जब water को scheme में convert करना होता है, तो हमें additional heat supply करने पड़ती है, तो ये scheme के particles के पास वो सारी heat energy तो है ही, जो boiling water के particles के पास है, साथ में ये additional leken heat को vaporization है, जिसकी वज़े से total heat energy scheme के पास ज़ाद हो जाती है, तब ये अलक लक हो ना, scheme ज़ादा गरम फिल हो रही थी, तब ये उसे ऐसे लग रहा था कि scheme का temperature ज़ादा होगा, temperature ज़ादा नहीं है, बस उनके पास heat energy ज़ादा है, नेक्स्ट कोशन पर आते हैं, अगर हम किसी तरह से उस ग्लास के अंदर के जो contents है, उसका temperature note कर सकते हैं, सपोज हम हमारे पास कोई ऐसे technology है, जिससे जो आपका ग्लास है न, वो तो रेफ्रीज रेकर के freezer compartment के अंदर ही पड़ा हुआ है, उसको अंदर रखे रखे ही, हम उसके अंदर के जो contents हैं, उसका temperature note कर सकते हैं, तो अगर हम time और temperature के बीच में graph बनाएंगे, तो किस तरह का graph बनेगा, आगे हमें न, four options दे रखे हैं, चार graphs बना के दे रखे हैं, जो यह वली line लिख हुई है न, as a function of time, इसका मतलब होता है, कि x-axis के उपर आपने time को represent करना है, और time के साथ temperature के अंदर क्या effect आ रहे हैं, उसे represent करना है, मतलब y-axis के उपर आपने temperature को represent करना है, चलो चारो graphs को देखते हैं, तो यह a, b, c और b, यह वाले चार graph हमें बना के दे रखे हैं, देखो आपको graph को रीख करना काफी अच्छे तरीके से आना चाहिए, अगर आपने आगे जाके class 11, 12 के अंदर magical या non magical लेना है, तब फिर आपको graph को रीख करना तो बहुत अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि एक लंबा paragraph लिखके, जितनी information को represent किया चाह सकते हैं, एक छोड़के सा graph बनाके उससे जादा information को represent किया जा सकते हैं, तो एक एक करके जरह इन चारो graphs को study करते हैं, सबसे पहले इसको graph number D को देखते हैं, अब देखे हो यहाँ पर x-axis के उपर time है, और time को measure किया जा रहे है मिनक्स के अंदर, यह जो y-axis है, y-axis के उपर temperature है, और temperature को हम measure कर रहे हैं, degree Celsius में, यह बनी जो docking line है न, वो 0 degree Celsius को represent कर रही है, मतलब यहाँ पर 0 है, फिर इसके उपर के temperatures होंगे, 10, 20, 30, 40, 56 की, हैसे, और इसके नीचे, minus 10, minus 20, minus 20, इस तरह के temperatures होंगे, अब यह देखो, यह जो graph है न, पहले यह नीचे की तरफ आ रहा है, मतलब यहाँ पर जो भी temperature था, यहाँ पर पहुंचके temperature zero हो गया है, मतलब temperature degrees हो रहा है, पहले temperature degrees हो रहा है, फिर temperature increase हो रहा है, यह वला graph represent कर रहा है, कि पानी के glass को, जब आप रेफ्रिज रेकर के freezer compartment में रखोगे, तो पहले उसका temperature degrees होगा, फिर उसका temperature increase होगा, यहाँ तक तो ठीक था, यह वला जो पार्ट है न, वो गलत है, फ्रिज के अंदर अगर आपने पानी रखा हुआ है, तो उसका temperature decrease होता है, थोड़े कैम के बाद फिर temperature increase नहीं होने लग जाता, अगर आप आलो को फ्रिज में रखोगे, तो पहले आलो ठंड़ा होगा, उसके बाद आलो गरम हो जाएगा, ये ग्राफ कहरा है कि ऐसा होगा, अगर आप आलो को फ्रिज में रखोगे, तो आलो पहले ठंड़ा होगा, फिर और ठंड़ा होगा, फिर और ठंड़ा होगा, पहले ठंड़ा होगा, उसके बाद गरम हो जाएगा, आलो के साथ ऐसा नहीं हो सकता, तो ये वाला पार्ट तो गलत है इस वाले पार्ट पे आते हैं B पार्ट को देखते हैं कि क्या होगा B पार्ट में भी ये वाली जो लाइन है ये इस बात को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि temperature decrease होगा इतना पार्ट तो ठीक है क्योंकि fridge में जब हम रखेंगे तो temperature decrease होगा इस point पे temperature zero हो गया है अब देखरो फिर ये line ना सीधी ही चली गई है ये वाला पार्ट यहां पे गलत है एक बार जब temperature zero हो जएगा ना तो उसके बाद जो water है ना वो solid ice में convert होना start हो जाता है और जब तक water ice में convert ना हो जाए तब तक graph और नीचे नहीं जाएगा मतलब temperature और decrease नहीं होता लेकिन यहां पर तो उन्होंने सीधा ही नीचे ले गए है इसलिए ये वाला पार्ट गलत है ये जो graph A है ना graph A बिल्कुल सही बना हुए graph A को discuss करते है देखो ये वाला जो पार्ट है वो रिप्रेजेंट कर रहे है कि temperature decrease हो रहे है जो कि बिल्कुल सही बात है जैसी आप glass को refrigerator के freezer compartment में रखोगे तो temperature decrease होना start होगा पानी खंगा होना start होजेगा temperature zero degrees Celsius होजेगा तो यहां तक ठीक उसके बन देको यहां से लेकर यहां तक temperature zero ही है क्योंकि इस समय पते क्या हो रहे है जो water है न वो ice में convert हो रहे है यहां से लेकर यहां तक अपना freezing हो रही है जो water है water ice में convert हो रहे है इस point पे इस वाले point पे अब सारा का सारा water न आ ice में convert हो चुक है जब सारा water ice में convert हो चुक है उसके बाद temperature फिर और degrees होना start होजएगा minus 10, minus 20, minus 60, minus 40 temperature फिर और degrees होना start होजएगा तो पहले temperature degrees होगा degrees होके कितना होजएगा 0 degrees Celsius होजएगा 0 degrees Celsius होने के बात क्या होगा water, ice में convert होना start होजएगा temperature तब तक 0 degrees Celsius ही रहेगा जब तक सारा का सारा water, ice में convert नहीं हो जाता जो ये वाला point है न इस वाले point पे water ice में convert होना start हुआ था और जो ये वाला point है न इस वाले point पे सारा का सारा water ice में convert हो चुका है मतलब यहां से लेकर यहां तक इस point से लेकर इस point तक water लगतार ice में convert होता जा रहा है और इस point पे सारा का सारा water ice में convert हो चुका है जब सारा water ice में convert हो चुका होगा उसके बाद फिर temperature और decrease होना स्टार्ट होगा clear हुआ तो ये option ठीक है C वाले part में अब आपको पता चलिएगा कि गलती क्या है ये वाले part ठीक है पहले temperature degrees होता है फिर जो water है ice में convert होगा ये भी ठीक है लेकिन फिर इन्होंने temperature को और decrease नहीं किया water जब सारा ice में convert हो चुका होगा उसके बाद temperature और decrease होना स्टार्ट होजएगा फिर वो और ज़दा ठंड़ा होना स्टार्ट होजएगा क्योंकि न्होंने और नीची नहीं लेके गए न इसलिए ये वाला part गलत है ये बी वाला part समझागा था क्यों गलत है यहाँ पिन्होंने temperature decrease किया लेकिन फिर water को ice में convert होने वाला point ये वाली line को show नहीं किया यहाँ पे इसलिए ये वाला part गलत था और ये डी वाला part तो totally wrong है डी वाला part कह रहा है कि अगर आप आलो को फ्रीज में रखोगे तो पहले वो ठंड़ा होगा फिर गरम होगा पहले temperature decrease होगा फिर temperature increase होगा आलो के साथ ऐसा नहीं होगा temperature decrease होगा उसके बाद temperature और decrease होगा ये increase थोड़ी हो जाता है फ्रीज में temperature इसलिए यह वाला पाट गलत है अंसर के अंदर आप ऐसे लिखोगे पहले तो आप बताऊगे कि option A is correct फिर आपके reason या justification आपने ऐसे लिखना है On keeping the glass tumbler containing hot water in the freezer compartment of a refrigerator The temperature of water will decrease till it reaches zero which is the freezing point of water जब हम glass को जिसके अंदर hot water है उसे refrigerator के freezer compartment में रखेंगे तो उसका जो temperature है न वो decrease होना start होगा और तब तक decrease होता रहेगा जब तक वो 0 degree Celsius नहीं हो जाता और यह 0 degree Celsius है न यह water का freezing point है On keeping the glass tumbler containing hot water in the freezer compartment of a refrigerator जब आप glass को जिसके अंदर गरम पानी है उसे refrigerator के freezer compartment में रखोगे The temperature of water will decrease till it reaches zero degree Celsius तो जो water का temperature है न वो लगतार decrease होता रहेगा जब तक वो 0 degree Celsius नहीं हो जाता और यह 0 degree Celsius है न यह water का freezing point है At 0 degree Celsius, water will start converting into ice जब temperature zero degree Celsius हो जाएगा न फिर temperature रुख जाएगा Temperature अब और decrease नहीं होगा Minus के अंदर नहीं जाएगा क्योंकि 0 degree Celsius पे यह जो water है न वो ice के अंदर convert होना start हो जाता है At 0 degree Celsius, water will start converting into ice जब temperature zero degree Celsius हो जाएगा उसके बाद temperature और कम नहीं होगा Temperature minus में नहीं जाएगा क्योंकि 0 degree Celsius पे water, ice के अंदर convert होना start हो जाता है The temperature will remain 0 degree Celsius Till all the water is converting into ice Temperature तब तक 0 degree Celsius ही रहेगा जब तक सारा का सारा water ice में convert नहीं हो जाता Temperature कब तक zero रहेगा? जब तक सारा का सारा पाने Glass में जितना पानी है न जब तक सारा का सारा पानी ice में convert नहीं हो जाता After that, the temperature will start decreasing again एक बड़ जब सारा का सारा water ice में convert हो चुका है उसके बाद फिर से temperature decrease होना start हो जागा मतलब 0 से और नीचे जाना start हो जागा Minus 1, Minus 2, Minus 3, Minus 4 ऐसे temperature फिर से decrease होना start हो जागा Clear? Next question पे आते हैं Suggest which of the vessels A, B, C or G Will have the highest rate of evaporation हमें यहाँ पे कोशन में ना चार diagram से बना के दे रखे हैं दो तो आपको clear नजर आ रहे हैं यह बागे के दुनों भी अभी आप देख पाऊगे और हमने बताना है कि इन चारों में से ना वो कौन सी वैसल है जिसके अंदर evaporation की speed सबसे ज़ादा होगी हमने बताना है चारों वैसल में से वो कौन सी वैसल है which has the highest rate of evaporation rate of evaporation का मतलब speed of evaporation मतलब किस container के जो particles हैं वो सबसे ज़ादा high speed पर evaporate होंगे तो ये हमारे पास four vessels है A, B, C और D ये जो C वाली vessel है ना इसके उपर एक fan भी है और fan चल भी रहा है moving fan लगा हुए बागी vessels के अंदर ऐसा कुछ नहीं है अब हमने बताना है कि evaporation की speed इन चारों में से किसकी अंदर सबसे ज़ादा होगी तो पहले तो आप A और B को compare करो इन दोनों के अंदर कुछ फरक आपको नजरा रहा है देखो जो A है ना वो थोड़ा सा ज़ादा बढ़ा है मतलब A का surface area ज़ादा होगा और हमें ये पता है evaporation increases with increase in surface area तो अगर A और B सिरफ ये दोनों ही होते तो जो A वल अपार्ट है ना वो हमारा answer होता क्योंकि इसका surface area ज़ादा है और surface area अगर ज़ादा हो तो evaporation की speed increase हो जाती है तब ही तो कपड़ों को सुकाने के लिए उन्हें फैला दिया जाता है क्योंकि फैलाने से surface area ज़ादा हो जाता है और surface area अगर ज़ादा होगा तो evaporation will be faster तो अब A और C को देखते है B तो हट या नहीं या से क्योंकि A और B में से तो A में evaporation की speed ज़ादा होगी तो B तो वैसी answer नहीं हो सकता B हट गया अब A और C को देखते है देखो A और C दोनों का size भी बराबर है evaporation increase हो जाता है with increasing wing speed हवा अगर तेज से लेगी न तो उससे भी evaporation की speed increase होती है तो A और C में से जो C वला पार्ट है उसमें evaporation और भी ज़ादा तेजी से होगा क्योंकि याँ पर surface area भी ज़ाद है और साथ में wing speed भी ज़ाद है क्योंकि उपर fan चल रहे जो D वला पार्ट है उसमें तो evaporation होगा ही नहीं क्योंकि देखो उससे न उपर से cover कर रख है evaporation का मतलब होता था ये अंदर जो liquid है न liquid के particles का gas के particles के अंदर convert हो जाना अगर आपने इसको उपर से बंदी कर दिया तो liquid के particles यहां से बाहर ही नहीं जा पाएंगे gas के particles में convert होके air में mix ही नहीं हो पाएंगे तो D तो वैसी नहीं आंसर हो सकता क्योंकि यहां पे तो आपने evaporation को ही खतम कर दिया है क्योंकि आपने उपर से बंदी कर दिया है इस container को तो A और B में से A में speak जादा होगी तो B वैसी हट गया और A और C में से C में evaporation की speak जादा होगी क्योंकि C में दोनों advantages है wing speak का भी advantage है और साथ में जादा surface area होने का भी advantage है तो C है इस part का answer तो answer के इंदर आप लिखोगे option C is correct और साथ में reason या फिर justification के अंतरा पैसे लिख सकते हो rate of evaporation increases with increase in surface area and wing speed जो evaporation की speak है वो increase हो जाती है अगर हम surface area को increase करें या फिर जो wing speed है न उसे increase करें अगले part में आप लिखोगे surface area of vessel A is more than that of vessel B so evaporation will be more in vessel A पहले न हमने A और B इन दोनों को compare करके बदाया हो है कि अगर vessel A और vessel B सिरफ इन दोनों को compare किया जाए तो जो A है vessel A उसका area जादा है उसका surface area जादा है अब क्योंकि surface area जादा है तो उसके अंदर rate of evaporation भी जादा होगा तो first part में पहले तो हमने A और B को compare किया तो B को reject कर दिया क्योंकि A और B में से A का surface area जादा था तो इसके अंदर evaporation जादा होगी vessel C has same area as vessel A अब A और C को compare कर रहे है तो A और C को जब compare किया जाता है तो area तो दुनों का same ही है but it also has a moving fan लेकिन जो vessel C था न उसके अंदर साथ में एक moving fan भी लगा हुआ था अब देखो fan चलेगा तो wind speed increase हो जेगे न हवा की वज़े से evaporation की speed जादा हो जाती है so evaporation in vessel C will be maximum तो जो vessel C है न उसके अंदर maximum speed पे evaporation होगा क्योंकि vessel C में दोनों advantage है इसका surface area भी जादा है और इसके अंदर fan भी लगा हुआ है तो fan की वज़े से जो wind की speed है वो भी जादा है तो इसलिए vessel C की अंदर maximum evaporation होने वाली है और D के बारे में आपने बताना है कि there will be no evaporation in vessel D because it is covered जो vessel D था न उसे तो उपर से cover ही कर दिया था तो उसकी वज़े से vessel number D की अंदर तो बिल्कुल भी evaporation होगा ही नहीं Next question पे आते है Conversion of solid to vapors is called sublimation देखो question की first line में तो हमें एक scapement देर रखी है और ये कह रहे है कि ये तो हमें पता ही है कि solid से अगर vapors में convert हो रहा है directly तो उसे sublimation बोलते है Name the term used to denote the conversion of vapors to solid अब question की second line में पूछा जा रहा है कि vapors से अगर solid में conversion हो रही है तो फिर उसे क्या बोलते है solid से vapors में conversion हो रही है तो उसे तो sublimation बोलते है लेकिन अगर इसका उल्टा हो रहा है solid से vapors नहीं बलकि vapors से solid में convert हो रहा है तो फिर उसे क्या बोलते है तो इसका answer है कि उसे भी sublimation ही बोलते है चाहे solid से vapors में conversion हो चाहे vapors से solid में conversion हो देखो आम तो पर तो ऐसा होते है न कि अगर आप heat करोगे तो पहले solid से liquid में convert होगा फिर liquid से gas में मतलब vapors में convert होगा लेकिन कुछ ऐसे substances होते हैं जो कि liquid में convert नहीं होते solid से directly ही gas में convert हो जाते हैं और खंड़ा करने पे gas से directly ही solid में convert होते हैं दोनो processes का नाम sublimation ही है चाहे solid से vapors में convert हो चाहे vapor से solid में convert हो दोनो processes को sublimation ही बोलते हैं तो आंसर में आप ये लिखोगे, Conversion from solid to vapors or from vapors to solid without passing through liquid skate is called sublimation. चाहे solid से vapors में Conversion हो, चाहे vapors से solid में Conversion हो, अगर वो बीच में liquid skate में से pass नहीं हो रहा ना, तो फिर उसे sublimation ही बोला जाएगा. This is the answer. शेर की तरह पूरी ताकत से त्यारी करनी है एक्जाम की? See you in the next video. All the best.